हेलो गाईज वेल्कम बैक टो माई यूट्यूब चैनल आज की वीडियो में लिख कर आई हूँ आपके लिए बहुत ही इजी बन डुटोरियल यह स्टाइल आप किसी भी हेर लेंद पर कर सकते चाहिए आपके हेर शॉट है लॉंग है या मीडियम है किसी पर भी आप इसे कर स देखते हो तो इसके लिए सबसे पहले आपको पोनी बना लेनी है और अगर आप इस चैनल पर नहीं हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके चाहिएगा वीडियो एंट तक देखिएगा लाइक जरूर करिएगा वीडियो को अब देख सकते हो हमारी पोनी डन कर ली है हमने अब हमें कुछ इस तरह का क्लचर चाहिए हमें बालों को उपर करना है और कुछ इस तरह से क्लचर लगाना है अब देख सकते हो हमने क्लचर लगा लिया है अब हमें बालों को पीछे कर लेना है क्लचर को अच्छे से कवर करना है कुछ इस तरह से मैसे अब आपको कुछ इस तरह से जहां से क्लचर खतम हो रहा है वहां तब कुछ round शेप देना है इस तरह से साइज मेजर करना है और यहां पर अबर्बेंड लगा देना है देख सकते हो अभी तक कुल लुग कुछ ऐसा लग रहा है हमारे बालों का अभी बच्चे होए बालों का हमें यहां पर सिंपल ब्रेड बनाना है अबर्बेंड बनाना है अभी आपको बिलकुल एंड तक ब्रेड करना है और उसको पीछे मूडते हुए कुछ इस तरह से रबर्बेंड लगा देना है अभी इन सारे बालों को कुछ इस तरह हमें पीछे मूड़ते जाना है और एंड पे जाकर रबर्बैंड लगा देना है यहाँ पे इनको सिक्योर करने के लिए अभी यहाँ पे आपको ध्यान देना है अगर आपकी ब्रेड काफी लंबी होई जैसे सही है ऊपको सीम जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही करना है लेकिन अगर आपके अब के बहुत शौट है पंद्ब शूल्डर लेंद तक है आपके है तो आपको ऐड़ की ब्रेड की बहुत छोटी से होगी तो आपको लगा रहने देंगे तो आपका वोलीम तोड़ा ज्या सकते हैं इसे वॉल्यूम बड़ा लगेगा अब हमें बन को सारी साइड से जुडा पिंद की हेल्प से सिक्योर कर देना है तो आप देख सकते हो मैंने जुडा पिंद की हेल्प से इच्छे से बन को सिक्योर कर लिया है तो फ्रेंड्स यह हमारा फाइनल लुक आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कर लेना अगर वीडियो अच्छा लगा है आपको तो आज के लिए इतना ही मिलते है next video में thanks for watching, bye guys